गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं अवरीश त्रिपाठी स्वागत करते हैं आप सभी का RiseUP Academy powered by IQRA IAS। आज हम लोग आप लोगों के लिए लेकर आए हैं मॉक टेस्ट का एक वीडियो, जिसमें से आप चार मॉक टेस्ट पहले कर चुके हो और ये आज का पांचवा मॉक टेस्ट है। आपके आने वाले एग्जाम यूपी पुलिस, SSC GD और रेलवे की वैकेंसियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो सभी बच्चे ध्यान से पेन कॉपी निकाल लीजिए और बैठ जाइए। हर सवाल को आप पहले अपने आप से कोशिश करिए, ट्राई करिए आपको लगाने के लिए, और नहीं बन पाता है तो हमारे द्वारा दिए गए सोल्यूशन को भी आप ध्यान से समझिए, देखिए, ठीक है ना। तो बिना देरी किए बढ़ जाते हैं हम लोग अगले क्रम में और ले लेते हैं आज की क्लास का पहला सवाल। पहला सवाल इस प्रकार है बच्चे, एक पुस्तक का मूल्य पेन के मूल्य का दोगुना है। पेन का मूल्य पेंसिल के मूल्य से 25% कम है। सभी वस्तुओं के मूल्य में 10% की वृद्धि कर दी जाए तो चार पेन, दो पुस्तक और तीन पेंसिल के मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। तो कह रहा है कुल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। तो ध्यान से समझना है, एक व्यक्ति के खर्च में कितने की टोटल वृद्धि हो रही है। यहाँ पे 25% की अगर हम बच्चों बात करें 25% की, तो 25% को हम फ्रैक्शन में क्या लिखते हैं, एक बटे चार लिखते हैं, एक बटे चार। तो कह रहा है 25% कम है, तो यहाँ पर चार में से कितना कम है, एक कम है। बात समझ में आ गई, चार में से कितना कम है, एक। बस समझ गए हो गए, यहाँ से लिख लेते हैं। पहले हम लोगों ने लिख लिया पुस्तक को, फिर हमने लिख लिया पेन को, और फिर लिख लिया पेंसिल को। पेन के बाद लिख लिया पेंसिल को। अगर हम बात करें पेंसिल को, अगर हम बात करें यहाँ पर, तो पेंसिल का मूल्य चार और पेन का मूल्य कितना हो जाएगा, तीन। जैसे 25% कम है, इसका मतलब क्या हुआ, चार में से कितना कम है, एक। तो ये चार है अगर, तो ये कितना हो गया, तीन। और पुस्तक का मूल्य पेन के मूल्य का दोगुना है, तो ये कितना हो गया, छह। क्लियर हो गया ना। अब आगे कह रहे हैं यदि सभी वस्तुओं के मूल्य में दस प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए, सभी वस्तुओं के मूल्य में दस प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए, तो भाई अगर सभी वस्तुओं के मूल्य में दस प्रतिशत की हम वृद्धि करेंगे तो ये छः वाला हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स का, है ना, ये तीन वाला हो जाएगा थ्री पॉइंट थ्री का, और ये हो जाएगा फोर पॉइंट फोर का। क्लियर। आगे कह रहा है वृद्धि कर दी जाए तो चार पेन, दो पुस्तक और तीन पेंसिलों के कुल मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। चार पेन, एक पेन की कीमत कितनी थी, चार रुपए, ठीक है, तो चार पेनों की कीमत होनी चाहिए सोलह रुपए, सॉरी एक पेन की कीमत है तीन रुपए, एक पेन की कीमत है तीन रुपए, तो चार पेनों की कीमत होनी चाहिए बारह रुपए, है ना। चार पेनों की कीमत कितनी होनी चाहिए, बारह रुपए। अब अगर वो दस प्रतिशत बढ़ा देगा चार पेनों की कीमत में, दस प्रतिशत बढ़ा देगा, तो यहाँ पर चार पेनों की कीमत थ्री पॉइंट थ्री बढ़ाना, पॉइंट थ्री बढ़ाना, तो चार पेनों में कितना बढ़ जाएगा, वन पॉइंट टू बढ़ जाएगा। आगे कह रहा है दो पुस्तक, पुस्तक में कितना बढ़ा पॉइंट सिक्स, तो दो में कितना बढ़ जाएगा वन पॉइंट टू बढ़ जाएगा। यहाँ पे कितना कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि तीन पेंसिल, एक पेंसिल का मूल्य चार रुपए, तो तीन पेंसिल का मूल्य कितना बारह रुपए, पॉइंट फोर ये बढ़ा है तो कितना बढ़ जाएगा, ये तीन में कितना बढ़ जाएगा वन पॉइंट टू, ये भी। तो टोटल वृद्धि कितने की हो रही है भाई बोलो, टोटल वृद्धि कितने की हो रही है one point two, one point two, one point two, three point six की हो रही है। टोटल वृद्धि कितने की हो रही है थ्री पॉइंट सिक्स की हो रही है। और अगर हम टोटल मूल्य की बात करें तो टोटल मूल्य पहले कितना था छः तीन नौ नौ चार तेरह चार चार, ये चार पेन, चार पेन का बारह रुपये है ना, दो पुस्तकों का बारह रुपये और तीन पेंसिलों का बारह रुपये, तो टोटल कितना था छत्तीस रुपये, बढ़ा कितना थ्री पॉइंट सिक्स, तो परसेंटेज क्या जाएगा दस, यानी ऑप्शन जाएंगे सी के साथ, दस प्रतिशत इज राइट आंसर। क्लियर हो गया ना। तो अब बढ़ जाते हैं अगले क्रम में, और यहाँ पे अगले क्रम में देखते हैं भाई अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कह रहा है श्याम एक महीने में अड़तीस सौ चालीस किलोमीटर कार चलाता है तथा उसकी कार पंद्रह किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज देती है। पेट्रोल के मूल्य में अस्सी रुपये प्रति लीटर से दस प्रतिशत बढ़ जाता है तथा उसकी कार का माइलेज six whole two by three प्रतिशत बढ़ जाता है, तो एक महीने में उसके खर्च में कितने रुपए की वृद्धि हो जाएगी। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ध्यान से समझना है, परसेंटेज और आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ध्यान देखने को मिल रही हैं। वो कितना चलता है, वो अड़तीस सौ चालीस किलोमीटर चलता है और अड़तीस सौ चालीस किलोमीटर चलता है वो, और उसकी कार का एवरेज क्या है पंद्रह किलोमीटर प्रति लीटर का। तो अगर वो अड़तीस सौ चालीस किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर प्रति लीटर की स्पीड से चलेगा, पंद्रह के माइलेज से चलेगा, तो वहां पे इतने किलोमीटर वो चला, पंद्रह के माइलेज से चला, तो उसका टोटल पेट्रोल कितना लग जाएगा, पंद्रह दूनी तीस बचेगा यहाँ पर, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह पचे पचहत्तर हो जाएगा, हम्म भैया आठ बचेगा चौरासी, पंद्रह पचे पचहत्तर, और ये कट जाएगा पंद्रह छक्का नब्बे, इतने किलोमीटर वो जाएगा, इतने किलोमीटर वो जाएगा, सॉरी इतने लीटर डीजल लगे, पेट्रोल लगेगा उसका, जो भी है पेट्रोल डीजल जो भी लगता हो, ठीक है। एक महीने में कितना जाता है अड़तीस सौ चालीस किलोमीटर कार चलाता है और पंद्रह का माइलेज देती है उसकी कार, तो पेट्रोल कितना लग जाएगा दो सौ छप्पन लीटर। और अब कह रहा है पेट्रोल के मूल्य में, पेट्रोल के जो माइलेज है उसका वो कितना बढ़ जाता है छः से दो बटे तीन। तो छः से ही दो बटे तीन की अगर हम बात करें, छः से ही दो बटे तीन, छः से ही दो बटे तीन प्रतिशत का मतलब क्या हुआ एक बटे पंद्रह, क्या हुआ एक बटे पंद्रह, यानी उसमें वृद्धि कितने की हो जा रही है एक बटे पंद्रह की वृद्धि होती है। बात समझ में आ रही है ना, कितने की वृद्धि हो रही है एक बटे पंद्रह की, यानी पहले अगर उसका माइलेज पंद्रह था तो पंद्रह में कितना बढ़ रहा है एक, तो अब माइलेज क्या हो जाएगा उसका सोलह हो जाएगा। बात समझ में आ गई होगी। पहले अगर माइलेज पंद्रह था तो कितना बढ़ जाएगा एक, तो सोलह बढ़ जाएगा। तो वाकई पहले पंद्रह था, एक बढ़ जाएगा तो अब माइलेज क्या हो जाएगा उसका सोलह। तो वो जाता कितना है, वो भाई जाता कितना है, तो वो जाता है अड़तीस सौ जाता कितना है, अड़तीस सौ चालीस किलोमीटर है ना। और अब माइलेज क्या हो गया है, सोलह का हो गया। तो अब कितने किलोमीटर जा पाएगा चेक कर लेते हैं। चेक करेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह चौ खर्च कर पाएगा वो कितना पेट्रोल खर्च कर पाएगा, 240 लीटर। पहले वो कितना करता था, 256 लीटर, और अब कितना पेट्रोल खर्च कर पा रहा है, 240 लीटर। ये बात समझ में आ गई सबको? बिल्कुल। पहले पेट्रोल का मूल्य था अस्सी रुपये प्रति लीटर और अब दस प्रतिशत बढ़ गया है। तो जब दो सौ छप्पन लीटर पेट्रोल खर्च करता था तो मूल्य कितना था, अस्सी रुपये प्रति लीटर, और अब दस प्रतिशत बढ़कर कितना हो गया है, अट्ठासी रुपये प्रति, सॉरी दस प्रतिशत बढ़कर कितना हो गया, अट्ठासी रुपये प्रति लीटर हो गया है। बात समझ में आ गई ना? तो अब अगर हम यहाँ पहले वो खर्च करता था दो सौ छप्पन लीटर पेट्रोल और अस्सी के माइल अस्सी रुपए प्रति लीटर पेट्रोल था, तो हम दो सौ छप्पन में अस्सी का मल्टीप्लाई करके हम ये निकाल सकते हैं कि वो कितने रुपए खर्च करता था। और अब वो दो सौ चालीस लीटर पेट्रोल खर्च करता है और अब पेट्रोल का मूल्य है अट्ठासी रुपये, तो हम अब ये भी निकाल सकते हैं कि यहाँ कितना पेट्रोल खर्च होगा। दोनों को अगर हम घटा लेंगे, सब्सट्रैक्ट कर लेंगे तो कितना बढ़ा ये आसानी से निकाल पाओगे। लेकिन हम अगर गुणा भाग ना करें, हम ऐसे ही देखें कि पहले इसको हम डिवाइड कर दें सोलह से, तो सोलह से डिवाइड होगा ये सोलह ही बार कट जाएगा, और सोलह से इसको डिवाइड करें तो ये कट जाएगा पंद्रह बार। क्लियर हो गया कि नहीं? यहाँ पे हम डिवाइड कर दें आठ से, आठ से डिवाइड करेंगे तो ये दस बार कटेगा, आठ से डिवाइड करेंगे तो ये कटेगा ग्यारह बार। तो पहले हमने डिवाइड किया है सोलह से, फिर हमने इसको और इसको डिवाइड किया है हमने आठ से, तो यहाँ पे सोलह गुणा दस ये एक सौ साठ हो जाएगा और पंद्रह गुणा ग्यारह ये एक सौ पैंसठ हो जाएगा। यानी यहाँ पे डिफरेंस कितने का आएगा, डिफरेंस आएगा पाँच का। तो यहाँ पे आपका आंसर पाँच होना चाहिए, नहीं, यहाँ पहले हमने डिवाइड किया था सोलह से तो सोलह का गुणा कर लीजिए, और फिर हमने डिवाइड किया था आठ से तो आठ का गुणा कर लीजिए। आठ पंचे चालीस, सोलह चौको चौंसठ, कितने रुपए का अंतर आ जाएगा, छः सौ चालीस रुपये का अंतर आ जाएगा। और आंसर आप सही कर देंगे सेकेंड वाला। बोलो क्लियर हो पाया सबको, हाँ या ना? कर लेंगे ना इस तरह से। चलिए तो बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन में, और उम्मीद है कि आपने इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से समझ लिया होगा। समझना क्या था, आपने टोटल मूल्य को पहले डिवाइड किया उसके माइलेज से, तो कितना लीटर पेट्रोल लगेगा वो निकल आया। फिर पेट्रोल के मूल्य में छः, पेट्रोल की जो एफिशिएंसी है यानी माइलेज उसका six whole two by three percent बढ़ गया। सिक्स होल टू बाई थ्री को हम लोग कहते हैं one by fifteen. One by fifteen अगर बढ़ जाएगा तो हो कितना जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। अब अब माइलेज क्या हो जाएगा, सिक्सटीन का माइलेज हो जाएगा। तो अगर अड़तीस सौ चालीस किलोमीटर वो सिक्सटीन के माइलेज से जाएगी तो उसका पेट्रोल लगेगा दो सौ चालीस लीटर। तो अब यहाँ पर हमने पहले दो सौ छप्पन लीटर पेट्रोल खर्च किया, अब दो सौ चालीस लीटर पेट्रोल खर्च किया। पहले मूल्य था अस्सी, अब हो गया अट्ठासी। हमने इतने बड़े बड़े मल्टीप्लाई न कराने के लिए पहले नंबरों से डिवाइड कर लिया। हमने जो लीटर पेट्रोल लगा उसको हमने सिक्सटीन से डिवाइड किया तो ये सिक्सटीन आया, फिफ्टीन आया। जो उसका मूल्य था उसको हमने आठ से डिवाइड किया तो वो दस आया, ये ग्यारह। अगर हम 160 गुणा दस करते हैं, सौ सोलह गुणा दस करते हैं तो 160 आता है और 15 गुणा ग्यारह एक सौ पैंसठ, यानी उसका कितने का खर्चा अधिक आया, पाँच रुपये का अधिक खर्च आया है। अब हमने 16 से डिवाइड किया था तो 16 का गुणा किया, 8 से डिवाइड किया था तो 8 से गुणा किया, यानी टोटल खर्च कितना आ जाएगा 640 रुपए का। तो अब यहाँ पर पहले जो भी खर्च होता हो, लेकिन वृद्धि अब कितने की हो गई, 640 की, यानी option B is right answer. तो अगले क्वेश्चन को आप ध्यान में रखें और थोड़ा सा कोशिश करें अच्छे से समझने की। अगला क्वेश्चन है बेटा, एक व्यक्ति का मासिक खर्च उसकी मासिक बचत से छाछठ से दो बटे तीन प्रतिशत अधिक है। खर्च देखो छाछठ सही दो बटे तीन को अगर हम देखें फ्रैक्शन में, तो इस छाछठ सही दो बटे तीन को हम बाकी सवाल पढ़ते हैं, छाछठ सही दो बटे तीन को अगर हम प्रतिशत में लिखें तो क्या लिखेंगे, टू बाई थ्री। तैंतीस सही एक बटे तीन एक बटे तीन होता है और छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत दो बटे तीन होता है फ्रैक्शन। उसकी आय में चवालीस प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तथा उसके मासिक खर्च में साठ प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो बचत उसकी एक हज़ार चालीस रुपये बढ़ जाती है। उसका मासिक खर्च क्या है? बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान दीजिए। कह रहा है मासिक बचत, एक व्यक्ति का मासिक खर्च बचत से कितना अधिक है, छाछठ से दो बटे तीन, यानी अगर उसकी बचत तीन रुपए की है तो उसका मासिक खर्च जो है वो दो अधिक है। तो अगर हम खर्च की बात करें तो खर्च पाँच हो जाएगा, बचत तीन हो जाएगी। अगर किसी का खर्च एक्सपेंसेस उसके पाँच हैं और उसकी सेविंग तीन है, बचत उसकी तीन है, तो अगर हम बात करें यहाँ पर कि उसकी इनकम क्या हो जाएगी, तो उसकी इनकम क्या हो जाएगी, आय क्या हो जाएगी, उसकी आठ हो जाएगी। ये चीज़ सबको क्लियर हो पाई कि नहीं हो पाई, बोलो। ठीक है, अब कह रहा है उसकी मासिक आय में चवालीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाए। अगर आय आठ है और चवालीस प्रतिशत बढ़ जाए तो आठ का चवालीस प्रतिशत कैसे निकालेंगे, आठ का चवालीस प्रतिशत, आठ चौको बत्तीस और आठ चौको बत्तीस तीन पैंतीस, तो आठ चौको बत्तीस तीन पैंतीस कितना हो जाएगा, ये थ्री पॉइंट फाइव, आठ चौको बत्तीस टू हो जाएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं, थ्री पॉइंट फाइव टू, क्लियर। तो अगर थ्री पॉइंट फाइव टू की वृद्धि हो जाएगी तो ये हो जाएगा इलेवन पॉइंट फाइव टू, क्लियर हो गया सबको। उसके खर्च में साठ प्रतिशत की वृद्धि हो जाए तो खर्च पाँच था, अगर साठ प्रतिशत निकालोगे तो पाँच का साठ प्रतिशत तीन आएगा, तो अब खर्च कितना हो जाएगा आठ। देखो बच्चे, खर्च कितना हो रहा है आठ और इनकम कितनी हो रही है इलेवन पॉइंट फाइव टू। तो अगर आय में से खर्च घटा दें तो बचत कितनी आ जाएगी, आप कहोगे सर बिल्कुल इलेवन पॉइंट फाइव टू में अगर हम एट घटाएंगे तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव टू। तो अब आप समझो कि बचत पहले कितनी थी तीन और अब कितने की वृद्धि हो गई है, पॉइंट फाइव टू की, तो अब हो गई थ्री पॉइंट फाइव टू। कह रहा है यदि उसकी बचत एक हज़ार चालीस रुपये बढ़ जाए तो उसका मासिक खर्च क्या है? क्या बढ़ जाए? बचत बढ़ जाए। तो बचत में वृद्धि कितनी हुई है? पॉइंट फाइव टू की हुई है बच्चे। तो पॉइंट फाइव टू कितने के बराबर है? एक हज़ार चालीस के बराबर है। पॉइंट फाइव टू की वैल्यू एक हज़ार चालीस की है। एक की वैल्यू अगर आप निकालोगे तो आप कहोगे सर एक हज़ार चालीस में पॉइंट फाइव टू का हम भाग दे देंगे। तो अगर हम पॉइंट फाइव टू का भाग दें बच्चे, दो जीरो बढ़ाने पड़ेंगे और यहाँ से ये हटेगा, ये इससे कटेगा दो बार, और इस तरह से एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? दो हज़ार आ जाएगी। एक की सॉरी एक दो बावन, हाँ तीन जीरो, दो हज़ार आ जाएगी। एक की वैल्यू अगर दो हज़ार आ जाएगी, एक की वैल्यू दो हज़ार आ जाएगी, तो मासिक खर्च क्या है? उसका मासिक खर्च पाँच था, यानी पाँच की वैल्यू क्या हो जाएगी? तो आप कहोगे सर एक की वैल्यू दो हज़ार है तो पाँच की वैल्यू पाँच गुणा दो हज़ार कर लेंगे और आंसर जाएंगे हम सी के साथ, यानी दस हज़ार इज राइट आंसर. बोलो सब लोगों को समझ में आ गया? कर पाएंगे अच्छे से इस सवाल को, हाँ या ना? चलिए तो इसी क्रम में और अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल क्या है, थोड़ा सा ध्यान देना है। अगला सवाल है, कह रहा है एक खिलौने विक्रेता ने पंद्रह सौ रुपए के कुछ खिलौने खरीदे। उसने अपने खिलौने का 40% भाग 15% हानि पर, साढ़े तैंतीस प्रतिशत भाग को 20% लाभ पर बेच दिया। शेष खिलौने को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचे कि उसे पूरे सौदे में 10% का लाभ हो? बहुत अच्छा सवाल है भाई। <clears throat> अगर हम 40% की बात करें तो 40% की फ्रैक्शन क्या है? दो बटे पाँच है। 40% की फ्रैक्शन क्या है? दो बटे पाँच। क्लियर ना? और 33 से एक बटे तीन प्रतिशत की फ्रैक्शन क्या है? आप कहोगे सर 33 से एक बटे तीन प्रतिशत की तो जस्ट आगे वाले सवाल में आपने बोला था एक बटे तीन है। तो हम इनके डिनोमिनेटर का ले लें एलसीएम, कितना आ जाएगा? 15, और हम ले लेते हैं टोटल वैल्यू को 15। क्लियर ना? अब 15 अगर हमने टोटल वैल्यू को ले लिया तो कह रहा है 40% यानी दो बटे पाँच, पंद्रह का दो बटे पाँच निकालोगे क्या आ जाएगा? छः आ जाएगा। ठीक है, और तैंतीस से एक बटे तीन प्रतिशत यानी एक बटे तीन, ये कितना आ जाएगा? पाँच। तो छः पाँच ग्यारह बचा कितना? चार। क्लियर ना? हो गया टोटल पंद्रह। ये पंद्रह कहाँ से आया? पंद्रह हमने इन पाँच और तीन का एलसीएम ले लिया। क्यों? क्योंकि हमें दो बटे पाँच निकालना पड़ेगा, तो अगर हम कोई और संख्या लेते हैं तो उसका दो बटे पाँच निकालने में थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, और फिर दो बटे पाँच अगर निकल आएगा तो वन बाई थ्री निकालने में प्रॉब्लम होगी, है ना। जैसे आपने दस ले लिया नंबर तो आपने उसका जब दो बटे पाँच निकाला तो आसानी से चार आ गया, लेकिन वन बाई थ्री निकालने में थोड़ा सा फ्रैक्शनल वैल्यू बन जाएगी, तो हम इसलिए एलसीएम लेकर टोटल वैल्यू ले लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें दो बटे पाँच की तो कितना हो गया छः, एक बटे तीन की तो कितना हो गया पंद्रह, बचा कितना चार। अब देखो समझो, कह रहा है चालीस प्रतिशत भाग को यानी कि छः को पंद्रह प्रतिशत की हानि पर बेच दिया। अगर हम छः वाली वैल्यू को पंद्रह प्रतिशत की हानि पर बेचें तो छः का पंद्रह प्रतिशत कितना हो जाएगा? पंद्रह छः का नब्बे पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन की अगर हानि हो जाएगी तो बिकेगा कितने में? फाइव पॉइंट वन में। क्लियर हो गया ना?
तैंतीस प्रतिशत को बीस प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया, तैंतीस एक बटे तीन, यानी पाँच को बेच दिया है बीस प्रतिशत के लाभ पर। तो पाँच का बीस प्रतिशत कितना हो जाएगा? एक, यानी कि बिकेगा कितने में? छः में बिक जाएगा। वो ओवरऑल क्या चाहता है? ओवरऑल चाहता है दस प्रतिशत का लाभ। तो अगर पंद्रह रुपए की कोई वस्तु है और दस प्रतिशत का लाभ चाहता है तो वो कितने में बेचना चाहता है? सिक्सटीन पॉइंट है ना फाइव में बेचना चाहता है, बेचना चाहता है सिक्सटीन पॉइंट फाइव में। और यहाँ से उसको कितना मिला है? फाइव पॉइंट वन, और यहाँ से कितना मिल गया है? सिक्स। तो उसको टोटल कितना मिल गया अभी? पाँच छः ग्यारह, इलेवन पॉइंट वन मिल चुका है उसको। कितना मिल चुका है? इलेवन पॉइंट वन। तो इलेवन पॉइंट वन उसको प्राप्त हो चुका है, इलेवन पॉइंट वन। तो अब उसको चाहिए कितना? यहाँ पे आ जाएगा फोर और यहाँ पे आ जाएगा फाइव, फाइव पॉइंट फोर, यानी वस्तु बची कितनी है उसके पास? चार, और उसको चाहिए कितना? फाइव पॉइंट फोर, यानी उसको वन पॉइंट फोर और चाहिए। और इस वन पॉइंट फोर के लिए उसके पास कितने वस्तुएं हैं? चार। तो वन पॉइंट फोर चाहिए उसको चार में। प्रतिशत निकाल लीजिए, यहाँ पर एक जीरो बढ़ाएंगे ये पॉइंट हट जाएगा, ये कटेगा भाई यहाँ से, तो ये दो से काट दो इसको, तो ये दो कटेगा और ये सात कट जाएगा। दो से काट दो इसको पाँच कटेगा, सात गुणा पाँच करोगे तो कितने प्रतिशत, यानी जो बची हुई वैल्यू है उसको बेचना चाहिए उसको पैंतीस प्रतिशत के लाभ पर। बात समझ में आ गई सबको? हमने क्या किया, सबसे पहले इस चीज को समझो कि ये पंद्रह कहाँ से आया। हमने पंद्रह कहाँ से लिया है, हमने इसको फ्रैक्शन में बनाया टू बाई फाइव, इसको फ्रैक्शन में बनाया वन बाई थ्री, हमने फाइव और थ्री का ले लिया एलसीएम, तो क्या आ जाएगा फिफ्टीन। बस अब सॉल्व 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 हो गया आसानी से। इसका हम चालीस प्रतिशत निकालेंगे छः आएगा, इसका हम निकाल लेंगे चालीस प्रतिशत के बाद इसका हम चालीस प्रतिशत निकालेंगे छः आएगा, वन बाई थ्री यानी निकालेंगे हम तैंतीस से एक बटे तीन प्रतिशत तो पाँच आएगा, यानी छः पाँच ग्यारह वस्तुएं ये हो गई, बची कितनी चार। इसको बेच रहा है वो पंद्रह प्रतिशत के लॉस पर यानी कि फाइव पॉइंट वन में, इसको बेच रहा है ट्वेंटी परसेंट के प्रॉफिट में यानी कि सिक्स में। तो अब ओवरऑल उसको क्या चाहिए, ओवरऑल उसको चाहिए सिक्सटीन पॉइंट फाइव, यानी इसको छः पाँच ग्यारह इलेवन पॉइंट वन उसको मिल चुका है, इलेवन पॉइंट वन मिल चुका है, और अभी उसको सिक्सटीन पॉइंट फाइव चाहिए तो उसको फाइव पॉइंट फोर और चाहिए अभी। क्लियर हो गया ना? अब वस्तुएं बची हैं उसके पास चार, चार वस्तुओं से फाइव पॉइंट फोर चाहिए यानी वन पॉइंट फोर अधिक चाहिए कितने में, चार में, और वन पॉइंट फोर अगर अधिक चाहिए चार में तो परसेंटेज क्या बनेगा थर्टी फाइव। सबको समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बोलो भाई क्लियर हो गया ना? सवाल थोड़ा सा बड़ा है। यदि दो अंकों की एक सबसे बड़ी संख्या n है जिसे जब तीन चार छः से विभाजित किया जाता है तो शेषफल वन टू फोर आता है, एन को पाँच से विभाजित करने पर शेषफल क्या आएगा? तो एक चीज समझो, ये सवाल हमने आपको एलसीएम एचसीएफ के चैप्टर में बहुत विधिवत तरीके से समझा दिए थे। इस टाइप के क्वेश्चंस आपको अभी भी ध्यान देना है कैसे करना है। कह रहा है जब उसको तीन, चार और छः से भाग दिया जाता है तो रिमाइंडर वन, टू और फोर आता है। क्लियर ना? यहाँ पे आप घटाओगे तो आपको एक समान संख्या मिलेगी, जैसे यहाँ पे क्या आ रही है, टू आ रही है। तो इस तरह से आप घटा के आसानी से कर पाते हैं। आपने पिछले क्लासेस में इस तरह के सवाल किए थे जब हमने एलसीएम एचसीएफ की चीज़ों को डिस्कस किया था। तो इस तरह से घटाया आपने, क्या बना? हम क्या करते हैं, इनका ले लेते हैं एलसीएम। इनका एलसीएम जब हम लेंगे तो इनका एलसीएम आ जाएगा ट्वेल्व आ जाएगा। क्लियर ना? अब अगर हम ट्वेल्व में से टू माइनस कर दें तो हमें मिलेगा टेन, और टेन अगर तीन से डिवाइड करोगे तो एक रिमाइंडर आएगा, चार से डिवाइड करोगे तो दो रिमाइंडर आएगा, छः से डिवाइड करोगे तो चार रिमाइंडर आएगा। यानी इनका एलसीएम लेने के बाद ये संख्या घटा दी जाती है, वही आपका आंसर हो जाता है। अब यहाँ हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है दो अंकों की एक बड़ी से बड़ी संख्या निकालनी है, सबसे बड़ी संख्या निकालनी है। तो दो अंकों की बड़ी संख्या, छोटा नंबर है तो ज़्यादा यहाँ पे बताने की ज़रूरत नहीं है। आप ट्वेल्व की टेबल पढ़ो भाई, दो अंकों से ज़्यादा ना हो, है ना। तो बारह सत्ते चौरासी, बारह आठे छियानवे, नाइन्टी सिक्स, यानी दो अंकों की बड़ी संख्या जो ट्वेल्व से डिविजिबल हो वो कौन सी बनेगी, नाइन्टी सिक्स, और उसमें ये दो घटा लीजिए तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, नाइन्टी फोर। यानी जो संख्या है वो संख्या क्या है, नाइन्टी फोर है। अब ये छोटा नंबर था ट्वेल्व, तो हमने ट्वेल्व की टेबल पढ़ ली और हमने यहाँ पे करेक्ट कर लिया। अगर ये बड़ा नंबर होता तो हम क्या करते, हम वहाँ दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या यानी नाइन नाइन लेते और फिर ट्वेल्व से डिवाइड करते, जो रिमाइंडर बचता वो संख्या से घटा लेते तो हमें कंप्लीटली डिविजिबल नंबर मिल गया होता। तो 94 मिल गया हमको, क्लियर हो गया ना। ये वो संख्या मिल गई जिसको अगर तीन से भाग दिया जाए तो एक, चार से दो और छः से भाग देने पर चार रिमाइंडर मिलेंगे। कह रहे यदि इस संख्या को पाँच से विभाजित किया जाता है तो रिमाइंडर क्या होंगे भाई, पाँच से डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा, चार। तो आपका आंसर क्या हुआ, फोर, यानी first one is right answer, पहला आंसर आपका सही हो जाएगा, आंसर आएगा चार। कर पाएंगे सारे बच्चे इस तरह के सवाल को। एलसीएम एचसीएफ के कंसेप्ट में आप ध्यान से पढ़ोगे चैप्टर, वीडियो पीछे वाला देखोगे तो बहुत सारे सवाल हमने इस तरह के कराए हैं। क्लियर ना? थोड़ा सा टाइम की बाउंडेशंस के कारण स्पीड थोड़ी तेज रखते हैं और जल्दी जल्दी से हम चीज़ों को समाप्त करने की कोशिश करते हैं। सारे बच्चों को समझ में आ रहा है, हाँ या ना? क्लियर? यस सर, समझ में आ रहा है। ठीक है, चलते हैं, बढ़ते हैं भाई अगले क्रम में। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है दो संख्याओं का गुणनफल 1521 है और इन संख्याओं का एचसीएफ 13 है, ऐसे युग्मों की संख्या क्या होगी? बिल्कुल निश्चित तौर पे आप भाई कर चुके हो, ऐसे सवालों को कर चुके हो ना। चलो भाई कलर कौन सा ले लिया जाए, व्हाइट ले ले। चलो आ, ये ले लेते हैं आपकी बार। तो कह रहा है दो संख्याओं का गुणनफल दिया हुआ है 1521 है, इन संख्याओं का एच सी एफ 13 है। तो अब पिछले चैप्टर में आपने देखा था अगर एच सी एफ 13 है तो संख्याएं क्या लोगे आप, 13x और 13y, और कोई संख्याएं आप एज्यूम कर ही नहीं सकते हो। क्यों? क्योंकि उनका फिर एच सी एफ 13 कहाँ से आएगा? अगर आपने संख्याओं को एक्स और वाई मान लिया तो एच सी एफ 13 नहीं आएगा, ठीक है। तो हमें मल्टीप्लाई करके 13 से और उनको हमें मानना पड़ेगा। क्लियर ना? उनका गुणनफल कितना दिया है 1521। तो भाई पहली संख्या क्या है 13x और दूसरी संख्या 13y है, तो पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर 1521। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 1521 और इसको करेंगे कैलकुलेट। तीन से इसको डिवाइड कर, तेरह से डिवाइड करेंगे तो तेरह एकम तेरह बचेगा बच्चे दो, बाईस हो जाएगा, फिर तेरह एकम तेरह और बचेगा यहाँ पर कितना नौ, इक्यानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे, और तेरह से आप फिर से इसको काटोगे तो तेरह नवा एक सौ सत्रह होता है। वेरी गुड, समझ में आ गया सबको। एक्स इंटू वाई की अगर हम बात करें तो कितना आ रहा है, नाइन आ रहा है। इसके हम बनाते हैं कोप्राइम फैक्टर्स, तो ए नाइन का बनेगा वन कॉमा नाइन, ठीक है, वन कॉमा नाइन बनेगा। अब अगर हम इसका और बनाएं तो टू से तो डिवाइड नहीं होता है भाई, थ्री कॉमा थ्री भी बन सकता है, लेकिन थ्री कॉमा थ्री जो है ये कोप्राइम नहीं है, हमें लेने होते हैं कोप्राइम। कोप्राइम नंबर्स यानी ऐसे नंबर जिनका एच सी एफ एक होता है। तो अगर हम इन दोनों को देखें तो इनका एच सी एफ कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, इसलिए हमें ये दोनों नहीं लेने हैं, क्या लेना है वन कॉमा नाइन। तो ऐसी संख्याओं का केवल मात्र केवल मात्र एक जोड़ा बनेगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्स। ऐसी संख्याओं के संभव युग्मों की संख्या कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। क्लियर हो गया ना सबको? एक जोड़ा बनेगा इनसे और कोई जोड़ा नहीं बनेगा। तो इस प्रकार के सवाल को हम ध्यान से समझेंगे और ऐसे आसानी से लगा पाएंगे। सारे बच्चे एग्री हैं, कर पाएंगे ना ऐसे? बोलो भाई। पिछले क्लासेस में एलसीएम एचसीएफ का वीडियो आप देखेंगे तो इस तरह के बहुत सारे सवाल उसमें मिलेंगे, पेयर बनाने वाले, है ना, तो बना पाएंगे सब लोग। चलो बढ़ते हैं भाई अगले क्रम में अगले क्वेश्चन की ओर। हाँ, एक क्वेश्चन ज्यादा निकल गया क्या? ठीक है, वह सबसे छोटी संख्या बताएं जिसमें दो, तीन, चार, पाँच एवं छः से भाग देने पर प्रत्येक दशा में एक शेष बचता हो, परंतु सात से भाग देने पर शेष कुछ ना बचता हो। तो ऐसे सवाल जहां भी आपको मिले, सबसे पहले कह रहा है सात से भाग देने पर शेष कुछ ना बचता हो, यानी वो सात से कंप्लीटली डिविजिबल हो। तो आप यहां पर करेंगे क्या, सात का भाग देकर देख लीजिए और जिसमें सात का कंप्लीटली भाग चला जाए बस वही आपका आंसर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हम देंगे तो यहाँ पर सात का भाग चला जाएगा, हाँ सात चौको अट्ठाईस, सात तीन इक्कीस चला जाएगा। सात का भाग इसमें देंगे इसमें चला जाएगा, है ना, तो यहाँ पे सात का भाग नहीं जाएगा और यहाँ भी सात का भाग नहीं जाएगा, तो जाएगा किसमें, इन दोनों नंबरों में।
तो ऑप्शन अगर एक ऐसा मिल जाए जिसमें सिर्फ एक नंबर में सात का भाग जा रहा हो तो हम उसी को टिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। बट यहाँ पे हमें दो ऑप्शन मिल गए जो सेवन से डिविजिबल हैं। क्लियर ना? तो अब हम क्या करेंगे, अब हमारा चेक करने का दूसरा तरीका क्या होगा, हम दो, तीन, चार, पाँच और छः इनका निकाल लेते हैं एलसीएम। इनका अगर हम एलसीएम निकालेंगे, इनका एलसीएम निकालेंगे तो इनका एलसीएम आ जाएगा बच्चे सिक्सटी आ जाएगा। इनका एलसीएम क्या आ जाएगा, साठ आ जाएगा। ठीक है ना, क्या आ जाएगा, साठ आ जाएगा। और प्रत्येक दशा में एक शेष बचे, तो एक घटाकर सिक्सटी से डिविजिबल हो जाना चाहिए। तो एक घटाकर अगर हम सिक्सटी से डिवाइड करें तो एक घटाएंगे इसमें तो ये हो जाएगा नाइन्टी और ये सिक्सटी से डिविजिबल नहीं होगा, इसलिए इसको भी आंसर नहीं माना जाएगा। एक घटाएंगे इसमें तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड जो कि सिक्सटी से कंप्लीटली डिविजिबल होगा, तो हमारा यही एक परफेक्ट इसका आंसर निकल आएगा। तो इस तरह के सवालों को हम ऐसे निकालेंगे। कह रहा था सात से भाग देने पर शेष कुछ ना बचे, यानी सेवन से कंप्लीटली डिविजिबल हो, और अगर ये सात से कंप्लीटली डिविजिबल हो तो आप ऑप्शन में चेक कर लीजिए कि कौन सा ऑप्शन सात से कंप्लीटली डिविजिबल है। हमें यहाँ पे ऑप्शन मिल गए दो, अगर एक ऑप्शन मिलता हम उसी को टिक कर देते, आगे निकल जाते, है ना। अगर यहाँ पे दो ऑप्शन मिल गए तो क्या करना है, कह रहा था प्रत्येक दशा में एक शेष बचना चाहिए, तो उन सभी नंबरों का एलसीएम निकालो और ऑप्शन में एक घटाकर जो एलसीएम से डिवाइड हो जाए वही इसका फाइनल आंसर बन जाएगा। तो इस तरह से हम इसको लगा लेंगे। और अगर नहीं लगा पाते हैं ऐसे तो कोई बात नहीं, इसका ट्रेडिशनल मेथड क्या है वो समझो। दो तीन चार पाँच छः, दो तीन चार पाँच छः का हम निकालेंगे एलसीएम। अगर इनका हम एलसीएम निकालेंगे तो इनका एलसीएम अभी निकाला था, कितना आ गया था, सिक्सटी। तरीका क्या है, इसको लिखेंगे सिक्सटी के प्लस वन और डिवाइड करेंगे सेवन से। सात का भाग इसमें देंगे, सात अठे छप्पन, बचेगा कितना, चार। तो लिख लेंगे फोर के प्लस वन। अब फोर के प्लस वन भी सेवन से डिवाइड होना चाहिए, तो k की हम क्या वैल्यू रखें कि ये फोर के प्लस वन सेवन से डिवाइड हो जाए। अगर हम एक रखते हैं तो चार एकम चार एक पाँच नहीं होगा। अगर हम k की प्लेस पे दो रखते हैं तो आठ और एक नौ नहीं होगा। अगर हम यहाँ पे पाँच रख लेते हैं तो चार पंचे बीस और एक इक्कीस, सात से डिवाइड हो जाएगा। तो k बराबर यहाँ पे हम क्या रख पा रहे हैं, पाँच रख पा रहे हैं। क्लियर ना? K बराबर पाँच रखने से ये कंप्लीटली डिविजिबल होता है। तो k बराबर अगर पाँच रखोगे तो सिक्सटी के प्लस वन, छः पंचे तीस, तीन सौ प्लस एक, आंसर लगाओगे तीन सौ एक। तो ट्रेडिशनल मेथड से भी आप आसानी से कर पाएंगे और इस तरह के मेथड से भी आसानी से कर पाएंगे, जहां पे हम ऑप्शन के थ्रू चीजों को एलिमिनेट कर देते हैं या ऑब्जर्व करके हम आंसर दे पाते हैं। कर पाएंगे ना सारे बच्चे? चलिए तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
आई होप ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा सारे बच्चों को बहुत अच्छी तरीके से। तो कोशिश करिएगा, कॉपी पेन लेके बैठिएगा और वीडियो को ध्यान से देखते हुए हर सवाल को आप एक चैलेंजिंग वे में सॉल्व करते हुए आगे बढ़ेंगे। आपके आने वाले एग्जाम यूपी पुलिस का जो अभी पेपर लगा हुआ है, SSC GD का आने वाला है जस्ट अभी, और एग्जाम आने वाला है, और रेलवे में वैकेंसियां आ रही हैं, और अब बहुत सारी वैकेंसियों के लिए अभी सीजीएल, सीएचएसएल इसी टाइप के सारे सवाल पूछे जाते हैं जनरली, तो आप आसानी से इसको कर पाएंगे। और ध्यान देंगे अगले क्वेश्चन की ओर, विधिवत तरीके से हम समझेंगे। अगला सवाल है हमारा, एक कक्षा के 30 छात्रों का औसत भार 30 किलोग्राम है। यदि शिक्षक का भार भी सम्मिलित कर लिया जाए तो औसत में 1 किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है। शिक्षक का भार ज्ञात करो। देखो जनरली बच्चे इसको जनरली इसको लगाते हैं एक इस तरीके से कि अगर हम इसको मल्टीप्लाई के मेथड से देखें तो देखो इसका ट्रेडिशनल मेथड क्या बन रहा है, 30 छात्रों का औसत भार 30 किलोग्राम है तो टोटल कितना हो जाएगा, 30 गुना 30 900 किलोग्राम हो जाएगा। क्लियर ना, 900 किलोग्राम हो जाएगा। अध्यापक का भार भी सम्मिलित कर लिया जाए तो 1 किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है। अगर अध्यापक को शामिल करोगे तो पहले 30 लोग थे, अब कितने हो गए, 31 लोग हो गए, और औसत भी 31 किलोग्राम हो जाता है। तो 31 गुणा 31 करेंगे तो ये एक आ जाएगा, 31 तेरह तिरानवे और तिरानवे और 3 96 हो जाएगा, है ना, 96 हो जाएगा ये, ठीक है। तो ये हो जाएगा छात्रों का भार और ये हो जाएगा छात्रों प्लस अध्यापक का भार, छात्रों प्लस अध्यापक का भार ये हो जाएगा। क्लियर ना, ये छात्रों का हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे घटा दें छात्रों प्लस अध्यापक के भार में छात्रों के भार को, तो हमें अध्यापक का भार मिल जाएगा 61 केजी। तो एक तो ये मल्टीप्लाई का मेथड हो गया। और अगर एग्जामिनर किसी मूड में हुआ, मान लीजिए वो कि आप चलो पेपर कठिन कर दिया जाए, तो वो ऐसी वैल्यू दे देगा यहाँ पर, ऐसी कि आप मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बड़ी डिजिट बनेगी, है ना, और फिर मल्टीप्लाई करेंगे सेकंड को और बड़ी डिजिट बनेगी, फिर सब्सट्रैक्ट करेंगे तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए टफ हो जाएगा। थोड़ा सा आप मेथड पे ध्यान दीजिए। कह रहा है 30 छात्रों का औसत भार कितना है, 30 किलोग्राम है। तो अगर जो नया व्यक्ति आएगा वो पहले एवरेज को मेंटेन करने के लिए कितना लेके आएगा, क्योंकि एवरेज 30 किलोग्राम है तो वो एवरेज को मेंटेन करने के लिए 30 किलोग्राम तो उसका भार होना ही चाहिए। बात समझ में आई कि नहीं आई? 30 किलोग्राम उसका भार होना चाहिए एवरेज को मेंटेन करने के लिए। और कह रहा है अब वो सबके भार में 1 किलोग्राम की औसत का मतलब क्या हुआ, एक एक किलोग्राम वो जितने भी व्यक्ति बैठे हुए हैं तीसों व्यक्तियों का एक एक किलोग्राम बढ़ाता है। तो अब उसमें वो भी तो शामिल हो गया, तो टोटल कितने हो गए, 31 लोग हो गए।
तीस विद्यार्थी थे और अब कक्षा में टीचर भी शामिल हो गया, तो अब कितने हो गए टोटल? इकतीस लोग हो गए। और इकतीस लोगों के भार को अगर एक एक किलोग्राम बढ़ाए तो इकतीस किलोग्राम बढ़ाने के लिए चाहिए, तीस किलोग्राम एवरेज को मेंटेन करने के लिए, इकतीस बढ़ाने के लिए, तो अध्यापक का भार कितना होना चाहिए? इकसठ। अब यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना पड़ा, दो बार घटाना पड़ा, बट यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, जरा जरा से छोटे छोटे से नंबर हैं, आपने लिखा और कैलकुलेट हो गया। तो इस तरह के मेथड को भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा। बात समझ में आ रही है बच्चों को? एवरेज के कंसेप्ट में ज़्यादातर सवालों को हम इसी मेथड से सॉल्व करेंगे, हमें ज़्यादा यहाँ पर कैलकुलेशन नहीं करना पड़ता है। एक बार फिर से समझा दें अगर ना समझ में आया हो तो। देखो कह रहा है तीस छात्रों का औसत भार तीस किलोग्राम है, यदि शिक्षक का भार भी सम्मिलित कर लिया जाए तो औसत एक किलोग्राम बढ़ जाता है। भाई जब आप शिक्षक को शामिल करोगे तो अगर एवरेज तीस का चल रहा है तो तीस तो शिक्षक का भार एवरेज को मेंटेन करने के लिए होना चाहिए, एवरेज को मेंटेन करने के लिए तीस होना चाहिए। और अब कक्षा में कितने लोग हो गए? इकतीस, तीस छात्र और एक अध्यापक। तो इकतीस लोगों के भार को एक एक किलोग्राम बढ़ाएगा तो इकतीस किलोग्राम बढ़ाने के लिए हो गया, अध्यापक का भार कितना हो जाएगा? इकसठ किलोग्राम हो जाएगा। आसानी से कर पाएंगे, हाँ या ना? तो इसी तरह की कंसेप्ट और इसी तरह के ट्रिक्स के जानने के लिए जुड़े रहिए RiseUP Academy powered by IQRA IAS के साथ। ध्यान रखिए इस चीज को, ठीक है। तो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन इस पे। ये सवाल समझ में आ गया होगा बेहतरीन मेथड से। तो अगला क्वेश्चन क्या है? तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी संख्या से दोगुनी और तीसरी संख्या से आधी है। देखो भाई तीन संख्याएं हैं, पहली संख्या है, दूसरी संख्या है और तीसरी संख्या है। तीन संख्याओं में कह रहा है, तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी संख्या से दोगुनी है और तीसरी संख्या से आधी है। पहली संख्या दूसरी संख्या से दोगुनी है। अगर भाई दूसरी संख्या एक है तो पहली कितनी है? दो हो जाएगी। अगर दूसरी संख्या एक है तो पहली कितनी हो जाएगी? दो। तीन संख्याओं में पहली संख्या दूसरी संख्या से दोगुनी है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या से दोगुनी हो गई और तीसरी संख्या से आधी है। कौन तीसरी से आधी है? पहली। पहली संख्या तीसरी संख्या से आधी है, तो ये किसका आधा है भाई? ये चार का आधा है। क्लियर ना? ये दो किसका आधा है? चार का आधा होता है। तो तीसरी संख्या क्या हो जाएगी? चार हो जाएगी। क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? तीनों संख्याओं का एवरेज कितना है? 56। भाई अगर एवरेज 56 है तो इनका टोटल कितना हो जाएगा? तो आप कहोगे सर 56 इंटू थ्री हो जाएगा। टोटल कितना हो जाएगा? 56 इंटू थ्री हो जाएगा। क्लियर ना?
एवरेज इनटू नंबर ऑफ, है ना, औसत इनटू संख्याओं की संख्या, तो हमें कुल योग मिल जाता है। तो कुल योग कितना हो जाएगा इनका, 56 इंटू थ्री, इसका मतलब हुआ ये हो जाएगा, जो भी होगा बना रहने दो ऐसे ही। और अब ये बटेगा कितनी जगह भाई, ये बटेगा चार एक पाँच दो सात जगह बटेगा। तो यहाँ पे सात अठे छप्पन और आठ गुना तीन कितना हो जाएगा, चौबीस। तो एक अनुपात की वैल्यू क्या आ जाएगी, चौबीस आ जाएगी। बात समझ में आई कि नहीं आई? टोटल योगफल कितना हो गया, 56 इंटू थ्री, क्लियर। अब पहली को देना है दो, दूसरी को एक और तीसरी को चार, तो चार दो छह और एक सात, सात भागों में बांट दीजिए तो सात अठे छप्पन, आठ गुणा तीन कितना आ जाएगा, चौबीस। तो इस प्रकार अगर हम बात करें तो एक अनुपात की वैल्यू क्या आ गई बच्चे, चौबीस। तो दो अनुपात की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अड़तालीस हो जाएगी, है ना। एक अनुपात की वैल्यू चौबीस और चार अनुपात की वैल्यू छियानवे, तो अड़तालीस चौबीस और छियानवे, अड़तालीस चौबीस और छियानवे, option B is right answer. बिल्कुल कर पाएंगे सारे बच्चे, बेहतरीन तरीके से आप समझ पा रहे हैं इस क्वेश्चन को या इस तरह के क्वेश्चन को। और अब हम इसी क्रम में बढ़ेंगे, लेंगे एक अगला सवाल और उम्मीद करते हैं कि सारे बच्चे बहुत विधिवत तरीके से इसको समझ पा रहे होंगे, ठीक है। अगला सवाल क्या है बच्चों, अगला सवाल है, एक बूढ़ा व्यक्ति एक कोहरे वाली सड़क पर x किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रहा है। कम दृश्यता के कारण उस व्यक्ति को 600 मीटर तक ही दिखाई देता है। यदि कोई कार 15 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से पीछे से उस व्यक्ति को ओवरटेक करती है तो वह व्यक्ति कार को 216 सेकंड तक ही देख पाता है। व्यक्ति की गति ज्ञात कीजिए। देखो भाई, यहाँ कोई एक बूढ़ा व्यक्ति है और वो बूढ़ा व्यक्ति अपने आगे 600 मीटर तक ही देख पाता है। वो कितने आगे देख पाता है, 600 मीटर तक ही देख पाता है। वो इधर की तरफ जा रहा है, डायरेक्शन इधर की तरफ है। एक कार आती है और वो कार आती है 15 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, इसको ओवरटेक करती है, व्यक्ति को ओवरटेक करती है और 216 सेकंड तक देख सकता है। यानी वो व्यक्ति देख कितना सकता है, 600 मीटर देख सकता है और समय कितना देख सकता है, 216 सेकंड देख सकता है। अगर हम व्यक्ति की चाल को x किलोमीटर प्रति घंटे मान लें, व्यक्ति की चाल को x किलोमीटर प्रति घंटे और कार की चाल कितनी दी हुई है, 15 किलोमीटर प्रति घंटे, कार की चाल है 15 किलोमीटर। डायरेक्शन इनका सेम है, ओवरटेक करती है, पीछे से इसके गुजरती है। तो अगर हम इसकी सापेक्ष चाल निकाल लें तो ये 15 किलोमीटर प्रति घंटे कार की चाल और घट जाएगी व्यक्ति की चाल, तो चाल क्या आ जाएगी, 15 माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटे। क्लियर ना? दूरी कितनी है 600 मीटर, समय लगा 216 सेकेंड और स्पीड है 15 माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटे। बच्चों चाल बराबर दूरी बटे समय का फार्मूला लगा लीजिए। तो चाल है 15 माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटे, दूरी है 600 मीटर की और समय लगा है 216 सेकेंड का। इसको हम कैलकुलेट करेंगे, ये 6 से डिवाइड होगा तो 100 आ जाएगा। अब देखो ये किलोमीटर प्रति घंटे से मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट कर लो। मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए आपको इसमें करना पड़ेगा पाँच बटे अठारह का गुणा। ठीक है, चलो इसको हटा देते हैं, इतने पार्ट को, इतने को हटा देते हैं। ये सापेक्ष चाल आप समझ गए थे ना, घट के लिखा जाएगा तो ये हो जाएगा पंद्रह और माइनस व्यक्ति की एक्स। अब यहाँ पे देखो छह से काटा था भाई तो ये सौ आ गया, छह से ये कटेगा तो छत्तीस आ जाएगा। अब अठारह से छत्तीस काट सकते हो टू टाइम्स, टू से ये हंड्रेड काट सकते हो फिफ्टी आ जाएगा, इस फाइव से ये फिफ्टी काट सकते हो टेन आ जाएगा। तो बचा क्या भाई फिफ्टीन माइनस एक्स बराबर टेन है ना, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से फाइव आ जाएगा। एक्स बराबर क्या आ जाएगा फाइव, यानी व्यक्ति की चाल क्या आ जाएगी पाँच किलोमीटर प्रति घंटे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से, बोलो भाई। तो इस तरह का सवाल अगर कहीं पे भी आता है कि कोहरे के कारण कम दिखाई पड़ता है या दृश्यता कम है ऐसा कुछ, तो यहाँ कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, जितना भी दिखाई पड़ता है उसी को आप डिस्टेंस मान लिया करें, आसानी से सवाल कर पाएंगे। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्रम में। समझ में आ गया सारे बच्चों को बहुत अच्छे से ये सवाल। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन क्या बन पा रहा है देखो भाई। एक तैराक बिंदु P से धारा के विरुद्ध 6 मिनट तक तैरता है, अच्छा, और फिर अगले 6 मिनट तक धारा के साथ वापस तैरता है और Q बिंदु पर पहुंचता है। यदि P और Q के बीच की दूरी 120 मीटर है तो धारा की गति ज्ञात कीजिए। चलो भाई देखते हैं सवाल। एक बिंदु P से धारा के विपरीत तैरता है 6 मिनट तक। मान लो ये बिंदु है और यहां से वो तैरता है 6 मिनट तक, और 6 मिनट में वो यहाँ पे एक कोई बिंदु है, मान लो आर एक बिंदु है, यहाँ पर पहुंच जाता है। ठीक है, 6 मिनट में, तो ये 6 मिनट उसने तैर लिया। 6 मिनट का मतलब हुआ 360 सेकंड उसने तैर लिया है। ठीक है ना, 6 मिनट का मतलब 360 सेकंड। फिर वो यहाँ से, ये धारा के विपरीत था, धारा मान लो इधर की तरफ बह रहा है, धारा इधर की तरफ बह रहा है, तो अब ये व्यक्ति कहाँ जा रहा है, धारा के विपरीत। क्लियर हो गया। और कह रहा है इस बिंदु से वो क्यू बिंदु तक जाता है, वो धारा के साथ जाता है छह मिनट तक। तो अब ये छह मिनट जब वो जाएगा तो विपरीत दिशा में कम दूरी तय कर पाएगा, धारा की दिशा में ज्यादा दूरी तय कर पाएगा, इसलिए वो P से आगे निकल जाएगा। कहां पर निकल जाएगा, Q बिंदु पर निकल जाएगा। क्लियर ना। और यहाँ भी उसने कितना तय किया है, 360 सेकंड ही समय उसने लगाया है। क्लियर ना।
कह रहा है P और Q के बीच की दूरी 120 मीटर है, तो P और Q के बीच की दूरी आपको दे रखा है कितनी, 120 मीटर है। अब यहाँ पे समझो, अगर हम यहाँ पे शांत जल में नाव की चाल को x kilometre प्रति घंटे मान लें और धारा की चाल को हम मान लें, धारा x मान लें और धारा की चाल को y मान लें, ठीक है, या p और q मान लेते हैं। चलो यहाँ पे कुछ भी PQ तो मान चुके हैं, और भी यहाँ पे हम मान लेते हैं, चलो भाई इसको x मान लें, नाव की चाल को x मान लें और धारा की चाल को y मान लें, ठीक है ना। ये चाल है किसकी, नाव और धारा की। क्लियर ना, सबको समझ में आ गई बात। अगर वो धारा की विपरीत दिशा में जाएगा तो वो x की स्पीड से जाएगा, ठीक, सॉरी x माइनस वाई की स्पीड से जाएगा, और धारा की दिशा में जाएगा तो x प्लस वाई की स्पीड से जाएगा। तो देखो बच्चे, उसने P से R तक की दूरी तय करी है, P से R तक की दूरी तय करी है, तो ये दूरी हो गई, ठीक है, PR मान लेते हैं डिस्टेंस है। समय कितना लगाया है उसने, 360 सेकंड का, तो ये समय, और चाल क्या रही होगी उसकी, धारा की विपरीत दिशा में चाल क्या रही होगी, x माइनस वाई, नाव माइनस धारा की चाल। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, हाँ या ना? Very good. अब R से वो Q तक गया है, R से Q तक गया है वो, और उसने कितनी दूरी तय किया है, R से Q तक की दूरी उसने किस किस, किस दूरी समय में तय किया है, तो वो भी 360 सेकंड का ही समय लगा है। और अब यहाँ पे धारा की दिशा में नाव प्लस धारा की चाल, ये उसकी चाल हो जाएगी। तो पहले दूरी कितनी थी, PR, समय लगा 360, तो दूरी बराबर समय ये हो गया गुणा चाल, विपरीत दिशा में चाल x माइनस वाई। फिर R से Q तक की दूरी RQ तय किया उसने या QR तय किया। अब समय कितना लगा 360, और धारा की दिशा में चाल क्या हो जाएगी, नाव प्लस धारा की चाल, यानी x प्लस वाई। अब एक चीज समझो, ये टोटल डिस्टेंस है RQ और ये टोटल डिस्टेंस है PR। अगर RQ में से PR घटा दें तो ये हमें मिल जाएगी, RQ में से अगर PR घटा दें तो हमें PQ मिल जाएगा, बोलो। तो अगर हम बच्चे यहाँ पर PQ बराबर निकालेंगे तो PQ बराबर क्या हो जाएगा, RQ माइनस PR हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो RQ की जगह में लिखेंगे 360 है और फिर x प्लस वाई और माइनस यहाँ पे लिखेंगे 360 और ये हो जाएगा x माइनस वाई। बच्चे यहाँ पर 360 हम कॉमन निकाल सकते हैं, क्लियर ना, बोलो।
पी क्यू बराबर। अब यहाँ पे 360 अगर हम कॉमन निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा x plus Y, bracket बना देते हैं, x plus y minus x plus y. तो देखो x cancel हो जाएगा यहाँ से, बोलो ये PQ की वैल्यू हमें पता है, PQ की वैल्यू कितनी है 120, तो PQ की जगह में रख लेंगे 120, ये हो जाएगा 360 और ये हो जाएगा y plus y two y हो जाएगा 2y। अब अगर हम इसको काटें तो ये एक सौ सात सौ बीस हो जाएगा, बटे में आ जाएगा, तो y का मान हमें क्या मिल जाएगा, y का मान मिल जाएगा वन बाई सिक्स। क्या मिल जाएगा, वन बाई सिक्स, यही तो मिलेगा बच्चे y का मान। y का मान यहाँ से क्या मिल जाएगा, वन बाई सिक्स मिल जाएगा। बात समझ में आ गई। धारा की गति किलोमीटर में कितनी हो जाएगी, वन बाई सिक्स हो जाएगी। अब वन बाई सिक्स ये किलोमीटर में आ जाएगा प्रति घंटे में, किलोमीटर प्रति घंटे में ही दिया हुआ है, किलोमीटर प्रति घंटे में वन बाई सिक्स आना चाहिए बच्चे, वन बाई सिक्स, ठीक है, वन बाई सिक्स। यहाँ पे पॉइंट सिक्स है ऑप्शन में, तो पॉइंट सिक्स तो हमें ठीक नहीं लग रहा है, वन बाई सिक्स आंसर होगा इसका। हम्म एक बटे छः किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है, कर लेंगे ना इस तरह से, समझ में आ गया सबको। एक बटे छः किलोमीटर प्रति घंटे ये आ जाएगी नाव की चाल। क्लियर हो गया, हटा दें, बढ़े आगे भाई। हाँ, सबको समझ में आ गया विधिवत तरीके से, वेरी गुड। तो अगला सवाल ले लेते हैं यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या है, एक राशि छह वर्षों का साधारण ब्याज दिया हुआ है, पहले दो वर्षों के लिए ब्याज की दर सेवन परसेंट एनुअल, अगले चार वर्षों के लिए सिक्सटीन परसेंट एनुअल है, राशि क्या है। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है हमें, छह वर्षों का साधारण ब्याज दिया हुआ है। अच्छा, दो वर्ष के लिए ब्याज की दर कितनी रहती है, सात, और चार वर्षों के लिए, उसके बाद के चार वर्षों के लिए कितनी रहती है, सोलह। ऐसे सवालों में आप मूलधन को सौ मान लिया करिए, ठीक है ना, जरूरत है नहीं है वैसे तो सौ भी मानने की, लेकिन देखो अगर सात प्रतिशत दो वर्षों तक चले तो वो कितने के बराबर हो जाएगा, सात प्रतिशत दो वर्षों के लिए चले तो वो चौदह प्रतिशत के बराबर हो जाएगा, और सोलह प्रतिशत अगर चार वर्षों तक चलता रहे तो सोलह चौको चौसठ प्रतिशत के बराबर हो जाएगा। बोलो, तो ये हो जाएगा आठ और ये हो जाएगा सात, अठहत्तर प्रतिशत। अगर हम मूलधन को सौ रुपए मान लें तो ब्याज कितना देना पड़ेगा, अठहत्तर रुपए ब्याज बन जाएगा। क्लियर हो पाया कि नहीं क्लियर हो पाया सबको? ब्याज कितना बन जाएगा, अठहत्तर रुपए ब्याज बन जाएगा। तो अब देखो ब्याज अठहत्तर रुपए है और उधर ब्याज कितना है, उनतीस उनतीस हजार दो सौ पचास रुपए है। तो बस बच्चे इसी सेवेंटी एट के बराबर कर दो, उनतीस हजार दो सौ पचास है ना, उनतीस हजार दो सौ पचास। देखो कट जाएगा, कटेगा ही, तेरह से कटेगा, तेरह छंग अठहत्तर, तेरह से ये भी कट रहा है, तेरह दूनी छब्बीस बचेगा यहाँ पे तीन, बत्तीस हो जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस, छः तेरह पचे पैंसठ, ये बनेगा। अब देखो इसको छः से भी काट सकते हो, छः से इसको काटोगे तो छः तिया अट्ठारह बचेगा चार पैंतालीस, छः सत्ते बयालीस, तीन तीस, छः पंचे तीस। तो यहाँ पर एक की वैल्यू कितनी आ गई, तीन सौ पचहत्तर। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, three seven five double zero, सैंतीस हजार पाँच सौ। कर पाएंगे इस तरह से, बोलो सब लोग, क्लियर हो गया ना? तो ऐसे सवाल अगर कहीं पे भी आते हैं तो बहुत आसानी से आप इस तरह से सवालों को सॉल्व कर पाएंगे। सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा, क्लियर ना? चलिए तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन ये वाला समझ हो गया ना, समझ में आ गया सबको? अगला क्वेश्चन है, दो संख्याएं फाइव टू सिक्स के रेशियो में हैं, प्रत्येक संख्या में सोलह घटा दिया जाए तो वह थ्री टू फोर के रेशियो में हो जाती हैं। यदि पहली संख्या में आठ जोड़ दिया जाए और दूसरी संख्या में तीन घटा दिया जाए तो इनका अनुपात क्या होगा? बच्चों दो संख्याएं किस रेशियो में, फाइव टू सिक्स के रेशियो में है, ठीक है। और कह रहे हैं यदि सोलह घटा दिया जाए तो ये रेशियो क्या हो जाता है, थ्री टू फोर का हो जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे कितने की कमी हो रही है, दो की कमी हो रही है। यहाँ भी कितने की कमी हो रही है, दो की, यानी अनुपात में कितना घटाया जा रहा है दोनों में, दो और दो, अनुपात में कितना, इसमें भी दो घटाया गया और इसमें भी दो घटाया गया, और संख्या में कितना घटाया गया, सोलह। तो हम ये कह सकते हैं कि दो अनुपात की वैल्यू क्या है, सोलह, तो एक अनुपात की वैल्यू क्या हो जाएगी, आठ। एक अनुपात की वैल्यू आठ, तो पहली संख्या आठ गुना पांच यानी कि चालीस और दूसरी संख्या आठ गुना छह यानी कि अड़तालीस। कह रहा है यदि पहली संख्या में आठ जोड़ दिया जाए तो ये हो जाएगी अड़तालीस और दूसरी संख्या में तीन घटा दिया जाए तो ये हो जाएगी पैंतालीस। तो संख्याएं क्या बन जाएंगी जोड़ने घटाने पर, अड़तालीस और पैंतालीस। अनुपात पूछ रहा है, तीन से डिवाइड कर दो, सोलह अनुपात पंद्रह, और सोलह अनुपात पंद्रह में option C is right answer, सोलह अनुपात पंद्रह। कर पाएंगे सारे बच्चे इस तरह के क्वेश्चनों को, हाँ या ना? चलिए तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक बैग में आठ सौ चालीस रुपए, एक बैग में आठ सौ चालीस रुपए के सिक्के दिखा रहा है। एक बैग में, कहाँ गया भाई सवाल, आठ सौ चालीस रुपए एक रुपए, दो रुपए और पांच रुपए के सिक्कों के रूप में है। इन सिक्कों का रेशियो दिया हुआ है एट वन एंड फाइव। तो ये बहुत अच्छा सवाल होता है सिक्कों वाला। टोटल कितने रुपए हैं, आठ सौ चालीस रुपए हैं। सिक्कों का जो जो मूल्य है वो क्या है, एक रुपए, दो रुपए और पांच रुपए के हैं। अनुपात क्या है, आठ एक पांच का है। ध्यान से समझो, एक ही सवाल से आप सारे क्वेश्चन सिक्कों वाले कर पाओगे।
एक सवाल अगर आपने ध्यान से समझ लिया तो सिक्कों वाले सारे के सारे क्वेश्चन आप आसानी से कर पाएंगे। कैसे, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है eight ratio one ratio five, ये इस तरह से इनका रेशियो है और इनका मूल्य क्या है, एक रुपए, दो रुपए और पांच रुपए। ये पांच रुपए के सिक्के हैं, ये दो रुपए के सिक्के हैं और ये एक रुपए का सिक्का है। इनको सबको तुम रुपए में कन्वर्ट कर लिया करो। यहाँ रुपए में है तो पैसे में एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे के सिक्के, दस पैसे बीस पैसे पच्चीस पैसे के सिक्के, ऐसे तो इनको रुपयों में कन्वर्ट किया करो, ठीक है। ध्यान में ध्यान देना है इनको। अगर एक रुपए का आठ सिक्का है तो कितने रुपए बन जाएंगे, आठ रुपए। ऐसे एक रुपए का आठ सिक्का तो आठ रुपए, दो रुपए का एक सिक्का तो दो रुपए, पांच रुपए के पांच सिक्के तो पच्चीस रुपए बन जाएंगे। क्लियर ना। अब यहाँ पे एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे होता तो पचास पैसे के पचास पैसे का एक सिक्का तो यहाँ पचास पैसे हो जाते, है ना। पच्चीस पैसे के पांच सिक्के तो यहाँ पे पच्चीस पैसे अगर होता और पांच सिक्के तो यहाँ पे वन पॉइंट टू फाइव बन जाता। यानी हम क्या करेंगे, इनको इनका करा के मल्टीप्लाई, है ना, इनका करा के मल्टीप्लाई और इस तरह से हम इनको बना लेंगे किसमें, रुपयों में कन्वर्ट कर लेंगे। रुपयों में कन्वर्ट कर लिया तो ये आठ दो और पच्चीस, पच्चीस और ये आठ दो दस, पैंतीस, कितने हो गए पैंतीस। पैंतीस भागों में बांटना है हमें आठ सौ चालीस को। अगर हम आठ सौ चालीस को पैंतीस भागों में बांटेंगे तो देखो ये कटेगा, ये कटेगा सात से पांच बार, ये कटेगा सात से, है ना, तो बारह सते चौरासी होता है। फिर ये पाँच से कटेगा तो ये आ जाएगा चौबीस। एक अनुपात की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चे, चौबीस आ जाएगी, चौबीस ही तो आएगी। सात से कटा तो ये पाँच आया, सात से कटा तो ये बारह आया, ठीक है। और फिर एक अनुपात की वैल्यू चौबीस आ जाएगी। एक अनुपात की वैल्यू चौबीस आ गई। पांच रुपए के सिक्कों की संख्या पूछ रहा है, पांच रुपए के सिक्कों की संख्या का अनुपात क्या है, पांच। पांच रुपए के सिक्कों की संख्या का अनुपात यहाँ पे ढूंढो कि पांच रुपए के सिक्के की संख्या पूछ रहा है तो हम पांच रुपए के सिक्के की संख्या यानी पांच अनुपात में मल्टीप्लाई किसका करा दें, चौबीस का। तो जब आप पांच मल्टीप्लाई चौबीस का कराएंगे तो आंसर आएगा एक सौ बीस, यानी डी इज राइट आंसर. कर पाएंगे सिक्के वाला सवाल, कुछ नहीं करना होता है बच्चे। यहाँ पर रुपयों में दिए हैं, अनुपात दिया हुआ है, हमें इस वैल्यू, ये जो वैल्यू है ये क्या है, ये रुपयों में कन्वर्ट कर लेना है। और अगर आपने रुपयों में इस तरह से कन्वर्ट कर लिया तो कोई सवाल में जान ही नहीं रह जाएगी, आसानी से आप उसको कर पाएंगे। सवाल समझ में आ गया सबको। बढ़ जाते हैं बच्चे अगले क्वेश्चन की तरफ, इंपॉर्टेंट से सवाल में। ताजे अंगूरों में अस्सी प्रतिशत पानी और सूखे अंगूरों में दस प्रतिशत पानी है। ढाई सौ किलोग्राम सूखे अंगूरों से कितने किलोग्राम ताजे अंगूर बनाए जा सकते हैं? बिल्कुल, तो देखो भाई, ताजे अंगूरों में अस्सी प्रतिशत पानी है। अगर ताजे अंगूरों में अस्सी प्रतिशत पानी है, मान लीजिए ताजे अंगूरों में अगर अस्सी प्रतिशत पानी है, अस्सी प्रतिशत अगर पानी निकल जाएगा तो जो ड्राई मटेरियल होगा वो कितना हो जाएगा, बीस प्रतिशत। बीस प्रतिशत मटेरियल कैसा हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा।
इसमें पानी की कोई मात्रा नहीं है। क्लियर हो गया ना, बात समझ में आ गई। कह रहा है सूखे अंगूरों में दस प्रतिशत पानी है, तो अगर सूखे अंगूरों में दस प्रतिशत पानी है तो यहाँ पे ड्राई मटेरियल कितने प्रतिशत, ढाई सौ किलोग्राम सूखे अंगूर हैं, बोलो बच्चे ढाई सौ ग्राम सूखे अंगूर हैं और इसमें से दस प्रतिशत पानी निकल गया, तो अगर हम दस प्रतिशत पानी निकाल दें ढाई सौ ग्राम किलोग्राम का, तो हमें दस प्रतिशत ढाई सौ किलोग्राम का दस प्रतिशत क्या हो गया, पच्चीस किलोग्राम। पच्चीस किलोग्राम किसकी मात्रा हो गई, पानी की मात्रा। तो जो बिल्कुल ड्राई मटेरियल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, नब्बे प्रतिशत, यानी two twenty five. Two twenty five material कैसा हो जाएगा, बिल्कुल ड्राई, बिल्कुल ड्राई, एक परसेंट पानी नहीं, ये मटेरियल कैसा हो जाएगा, बिल्कुल ड्राई हो जाएगा, है ना। और अब इस ड्राई मटेरियल से अगर हमें ताजे अंगूरों में कन्वर्ट करना है तो ये जो ड्राई मटेरियल है वो कितने परसेंट के बराबर होना चाहिए, बीस प्रतिशत के बराबर होना चाहिए। बस कर दीजिए, बीस प्रतिशत के बराबर होना चाहिए ड्राई, क्योंकि यहाँ पे टोटल सूखे अंगूर ढाई सौ किलोग्राम सूखे अंगूर हैं, ढाई सौ ग्राम सूखे अंगूरों में पच्चीस किलोग्राम पानी है। सूखे का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल ही पानी ना हो उसमें, उसमें पानी कितना होता है, दस प्रतिशत, यानी कि पच्चीस किलोग्राम अगर हम पानी निकाल देंगे तो दो सौ पचास किलोग्राम मटेरियल बिल्कुल ड्राई वाला हो जाएगा। बिल्कुल ड्राई कितना है, दो सौ किलोग्राम, दो सौ पच्चीस किलोग्राम। और ताजे वालों में बिल्कुल ड्राई कितना होता है, बीस प्रतिशत। तो ये दो सौ पच्चीस किलोग्राम बीस प्रतिशत के बराबर कर दीजिए, बीस प्रतिशत के बराबर दो सौ पच्चीस के जी। अगर हम यहाँ से हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो दो सौ पच्चीस बटे में आ जाएगा बीस गुना में जाएगा सौ, यहाँ से काटोगे पांच बार कटेगा, मल्टीप्लाई करोगे ग्यारह सौ पच्चीस के जी, यानी B is right answer, ग्यारह सौ पच्चीस के जी। कर पाएंगे ना ऐसे? तो ये अंगूरों वाला सवाल जो है आप अच्छे से समझ लीजिए, जहां भी पूछा जाए आप बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे। सबको समझ में आ गया ये सवाल, हाँ या ना? चलिए तो अब अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ तक आपने कंप्लीट कर लिया। अगला क्वेश्चन है, ए किसी काम का बीस प्रतिशत भाग चार दिन में समाप्त कर सकता है, बी तैंतीस से एक बटे तीन प्रतिशत भाग को दस दिन में समाप्त कर सकता है। उन्होंने मिलकर नौ दिन काम किया, शेष काम सी ने छह दिन में समाप्त कर लिया। ठीक है, बी और सी मिलकर। चलिए तो अगर हम कहें ए बीस प्रतिशत भाग को कर सकता है, ए जो है वो बीस प्रतिशत भाग को कर सकता है, ए बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत को, बीस प्रतिशत प्रतिशत को अगर हम यहाँ पे फ्रैक्शन में कन्वर्ट करें तो क्या बन जाएगा, एक बटे पाँच। एक बटे पाँच भाग को चार दिन में, तो कुल काम पाँच गुना चार कितने दिन में कर पाएगा, बीस दिन में। ए कुल काम कितने दिन में कर पाएगा, बीस दिन में। बी जो है ना वो तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, वन बाई थ्री। तैंतीस से एक बटे तीन प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, वन बाई थ्री।
वन बाई थ्री कितने दिन में कर पाता है, दस दिन में। तो कुल काम कितने दिन में कर पाएगा ये, तीस दिन में, है ना। यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो तीस दिन में। अब बच्चे एक इसी काम को कर लेता है, देखो ध्यान से समझो, बीस दिनों में, और बीस को कर लेता है तीस दिनों में। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनका एलसीएम निकालते हैं। एलसीएम सिक्सटी आ जाएगा, क्षमताएं निकाल लेंगे तो ये आ जाएगी तीन और ये आ जाएगी दो, ठीक है। दोनों ने मिलकर, उन्होंने मिलकर नौ दिन काम किया, तो अगर ये तीन और दो मिलकर करें तो एक दिन में करेंगे पांच, नौ दिन में किया तो नौ दिन तक कितना काम कर लिया, पैंतालीस। अब पैंतालीस काम कर लिया तो शेष काम कितना बचा, आपको होगा सर वेरी इजी, साठ टोटल काम है, ये टोटल काम होता है, हमने किया हुआ काम पैंतालीस यहाँ पे सब्सट्रैक्ट कर लिया तो बचा कितना, पंद्रह। ये जो बचा हुआ काम है ना, इसको कह रहा है बी और सी मिलकर पूरा करें तो कितने दिन में पूरा, अच्छा ठीक है ठीक है, यहां तक आया। शेष काम, शेष काम सी ने छह दिनों में समाप्त कर लिया, तो बचा हुआ काम कितना है, पंद्रह, और इसे अगर सी छह दिन में समाप्त कर ले तो सी की इफिशियंसी क्या आ जाएगी, टू पॉइंट फाइव आ जाएगी। सी की क्षमता क्या आ जाएगी, टू पॉइंट फाइव, ए की क्षमता क्या है, थ्री, और बी की क्षमता क्या है, टू। बी और सी मिलकर पूरा काम कितने दिनों में समाप्त करेंगे, कुल काम बच्चे कितना है, साठ, और बी और सी अगर मिल जाएंगे तो बी की क्षमता है टू और सी की टू पॉइंट फाइव, तो दोनों की मिलाकर हो जाएगी फोर पॉइंट फाइव। एक जीरो बढ़ा लो, यहां से पॉइंट हट जाएगा, पंद्रह चौको साठ, पंद्रह तिया पैंतालीस, चालीस बटे तीन इसका करेक्ट आंसर होगा और आंसर सी इसका सही आंसर निकल जाएगा। तो सबसे पहले अगर आप इस तरह की चीज़ों से हैप्चुअल हो चुके हैं परसेंटेज में तो आप आसानी से इसको कैलकुलेट कर सकते थे, इतना ज़्यादा यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं थी। क्लियर ना? और अगर नहीं हो पाए हैं तो आप ऐसे बीस प्रतिशत फिर बीस प्रतिशत की फ्रैक्शन एक बटे पाँच, एक बटे पाँच काम करता है चार दिन में तो पूरा काम पाँच गुना चार बीस दिन लग जाएंगे। तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत एक बटे तीन है, एक बटे तीन का हम दस दिन में तो पूरा काम तीस दिन में। अब इसको आसानी से कर पाएंगे कि एक इसी काम को करता है बीस दिनों में, एक इसी काम को बीस दिनों में और बी से तीस दिनों में। इनका हम निकाल लेते हैं एलसीएम, जो एलसीएम आता है वही इनका टोटल वर्क होता है। तो कुल काम कितना हो गया साठ, साठ काम को ये बीस दिन में करता है तो एक दिन में तीन, और ये तीस दिन में करता है तो एक दिन में दो। कह रहा है दोनों ने मिलकर नौ दिन काम किया, अगर बच्चे दोनों मिल जाएं तो काम करने लगेंगे पांच, नौ दिन में किया गया काम हो गया पैंतालीस। शेष काम की अगर हम बात करें तो टोटल साठ है, पैंतालीस हो चुका तो बचा कितना पंद्रह, और पंद्रह काम को कह रहा है सी छह दिन में समाप्त करता है, तो पंद्रह काम को अगर ये छह दिन में समाप्त करेगा तो इसकी क्षमता सी की क्षमता क्या आ जाएगी टू पॉइंट फाइव। तो कह रहा है पूरे काम को बी और सी मिलकर करें तो कितना दिन लगेगा, तो पूरा काम सिक्सटी है और बी और सी मिलकर करेंगे तो टू पॉइंट फाइव ये और टू ये फोर पॉइंट फाइव हो जाएगा।
60 को हम 4.5 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा चालीस बटे तीन। और उम्मीद करते हैं कि ये सवाल भी आपको बहुत विधिवत तरीके से समझ में आ गया होगा। बढ़ जाते हैं इसी क्रम में, क्या अगला सवाल है? तो बस यहीं तक थे सवाल, आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो का वेट करेंगे, बहुत ही जल्द अगला एक मॉक टेस्ट लेकर आएंगे या किसी कंसेप्ट का एक वीडियो निश्चित तौर पे लेके आएंगे आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो आज के लिए इतना ही। जुड़े रहिए आप लोग RiseUP Academy powered by IQRA IAS के साथ। मैं Aureesh Tripathi एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं और आज की क्लास यहीं से बाइंड अप करते हैं।